हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Leatherback Sea Turtle के बारे में। जो आप इमेज में देख सकते हैं कि Leatherback Sea Turtle जो है ये है, और इसके जो पीछे जो हार्ड कवरिंग होती है वो नहीं होती है, और सारे टर्टल में जो है पीछे हार्ड कवरिंग होती है इनके ऊपर। और ये जो न्यूज़ में थे, न्यूज़ में है ये स्पीसीज, इनके ऊपर जो है ये कवरिंग नहीं होती है, इसलिए ये एक्सेप्शन है और सारे टर्टल्स से। तो इसके बारे में यदि हम देखें तो जो Leatherback Sea Turtle है ये जीएस प्रीलिम्स और जीएस पेपर थर्ड के बायोडाइवर्सिटी और इन्वायरमेंट पार्ट में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो कंजर्वे कंजर्वेशनिस्ट जो हैं उन्होंने अपनी चिंता जाहिर की है इनके आ, खतरे के ऊपर, जो जायंट Leatherback Turtle हैं इनके खतरे इनके ऊपर मंडरा रहे हैं, कैसे मंडरा रहे हैं देखते हैं हम लोग। तो नीति आयोग ने जो है अभी प्रपोजल दिया है टूरिज्म डेवलपमेंट के लिए, पोर्ट डेवलपमेंट के लिए अंडमान और निकोबार आइलैंड पे। नीति आयोग का विजन है कि ये जो है मेगा शिपमेंट पोर्ट बनाए गैलेथिया बे, जो कि ग्रेट निकोबार आइलैंड पे है, और लिटिल अंडमान पे भी इन्होंने प्रपोजल पास किया है टूरिज्म डेवलपमेंट करने के लिए। और यहाँ जो है पहले टूरिज्म उतना नहीं होता था, इसलिए यहाँ पे जो है टूरिज्म डेवलपमेंट करने की बात कही गई है। अब इस पे देखें हम तो ये यदि टूरिज्म डेवलपमेंट किया जाएगा तो इसके कारण जो है 200 स्क्वायर किलोमीटर ऑफ जो फॉरेस्ट है, रेन फॉरेस्ट है, उसको डी रिजर्वेशन रिजर्वेशन किया जाएगा, यानी जो रिजर्व था उसे अब डी रिजर्वेशन कर दिया जाएगा। और जो 140 किलोमीटर जो एरिया था, 140 किलोमीटर का, वो लगभग ओंगे ट्राइब के लिए रिजर्व था, लेकिन उन्हें भी अब डी रिजर्व किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पोर्ट का डेवलपमेंट और टूरिज्म के डेवलपमेंट में ये सारी चीज़ें जो हैं हटाई जाएंगी, ये रिजर्वेशन। अब हम लोग देखते हैं Leatherback Sea Turtle के बारे में। तो जो Leatherback Sea Turtle है इसके बारे में हम देखें तो ये लार्जेस्ट है सेवन स्पीसीज़ में, जो टर्टल की स्पीसीज़ हैं उनमें सबसे बड़ा है ये। और कौन-कौन सी स्पीसीज़ हैं, जैसे कि olive ridley turtle, green turtle, hawk bill turtle और loggerhead turtle, leatherback turtle. और लॉगर हेड जो है ये ऐसे स्पीसीज़ हैं जो कि इंडियन कोस्ट पे जो है ये अपनी नेस्टिंग नहीं करते हैं। सिर्फ लॉगर हेड जो इस यहाँ की स्पीसीज़ है इस टर्टल की, वो इन चारों में इंडियन कोस्ट पे आ, अपनी नेस्टिंग नहीं करते हैं। और जो Leatherback Sea Turtle है ये सभी ओशियंस में पाए जाते हैं एक्सेप्ट आर्कटिक एंड अंटार्कटिक। ये जो है एक्सेप्ट आर्कटिक और अंटार्कटिक छोड़ दें तो सभी ओशियंस में पाए जाते हैं।
Leatherback sea turtle के बारे में देखें तो ये इंडियन ओशियन में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, इनके बारे में देखें हम तो ये Indonesia, Sri Lanka, Andaman and Nicobar island पे ही अपनी नेस्टिंग करते हैं। ये सिर्फ स्पीसीज हैं जो कि डर्मोकाइल जो इनका जीनस है उस फैमिली से बिलोंग करते हैं और इनको आसानी से जो है डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है जो कि मॉडर्न सी टर्टल हैं उनसे, क्योंकि इनमें लैक ऑफ बोनी सेल होता है, यानी कि बोनी जो सेल कवरिंग होती है पीछे इनके हार्ड कवरिंग होती है, वो इस Leatherback Sea Turtle में नहीं होता है। इसे जो है शेड्यूल वन में रखा गया है, जो कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 बनाया गया था इंडिया में, उसके शेड्यूल वन में रखा गया है इसको Leatherback Sea Turtle को। अब कुछ और जानकारियां हैं, जैसे हम देखें कि मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट जो है national marine turtle action plan लाई थी अंडमान निकोबार पे एक इम्पोर्टेंस के लिए, वहाँ की जो टर्टल हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए इन्होंने इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने ये रिलीज़ किया था एक्शन प्लान, जो कि national marine turtle action plan था। इस प्लान के अकॉर्डिंग जो है जो important sea turtle nesting habitat हैं, जो कि कोस्ट पे जो ये नेस्टिंग करते हैं उनको कोस्ट को प्रोटेक्ट करना, इस इम्पॉर्टेंट कोस्टल और मैरीन बायोडाइवर्सिटी जो एरियाज़ हैं उनको जो है आइडेंटिफाई करना और उनको प्रोटेक्ट करने की इसमें बात कही गई थी। और इनको जो है coastal regulation zone C R Z one में डालने की बात कही गई थी। अब जो साउथ बे है, वेस्ट बे है, लिटिल अंडमान और गैलेथिया ग्रेट गैलेथिया जो आइलैंड है ग्रेट निकोबार पे, आ, वो मेंशन्ड है इसमें। और ये प्लेसेस जो हैं इम्पॉर्टेंट मैरीन टर्टल हैबिटेट है इंडिया के, यानी कि ये जो प्लेसेस न्यूज़ में थे अभी नीति आयोग ने जिन पे प्रपोजल दिया है टूरिज्म डेवलपमेंट के लिए, वहाँ पोर्ट शिपमेंट बनाने के लिए और टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, ये ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ की टर्टल को प्रोटेक्ट करने के लिए एक इम्पॉर्टेंट मैरीन टर्टल हैबिटेट का इनको दर्जा दिया गया है, जो कि यदि टूरिज्म डेवलपमेंट किया जाए तो ये खतरे में हो जाएंगे। तो आज के वीडियो में हमने देखा Leatherback Sea Turtle के बारे में। Leatherback Sea Turtle जो है ये न्यूज़ में था और इससे रिलेटेड जो है जीएस प्रीलिम्स और जीएस पेपर थर्ड के बायोडाइवर्सिटी और इन्वायरमेंट पार्ट में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये है Leatherback Sea Turtle और ये न्यूज़ में था। आ, इसके बारे में प्रीलिम्स और इन्वायरमेंट सेक्शन में पूछे जा सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।